नमस्कार दोस्तों, मैं सुशील आप सभी को SKstudytimes में स्वागत करता हूं। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग देखेंगे general science यानी कि सामान्य विज्ञान के 40 महत्वपूर्ण प्रश्न जो एग्जाम्स में बार-बार पूछे जाते हैं। मित्रों मित्रों यह 10वां पार्ट है और इससे पहले 9 पार्ट बना दिया गया है जो कि एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों ये सारे प्रश्न repeated प्रश्न है जिससे कि एक से दो प्रश्न आने की संभावना रहती ही है, तो आप इस वीडियो को देखिए वो भी बिना स्किप किए हुए। अगर आप अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही घंटी के चिन्ह को प्रेस जरूर कर लीजिए ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। ज़्यादा समय नहीं लेते हुए चलते स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर एक की। जी हाँ दोस्तों, बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर एक की। तो क्वेश्चन नंबर एक में कहता है जी इकाई यानी कि यूनिट है, यानी बड़ी जी की जो इकाई यूनिट है ये किसका है? तो ये जो है आपका इसका इकाई यूनिट क्या हो गया, newton metre square पर केजी स्क्वायर। जी हाँ दोस्तों, जी की जो इकाई यूनिट हो गई क्या हो गई आपकी, ये हो गया न्यूटन मीटर स्क्वायर पर केजी स्क्वायर। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर दो की। तो क्वेश्चन नंबर दो में क्या कहता है कि आवेग की जो माप है, आवेग की जो माप है वह कौन सा है? तो वह किसका माप है दोस्तों, भार का माप है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीन की बात करते हैं अगर, तो कहता है सदिश राशि कौन कौन सा है। जी हाँ दोस्तों, सदिश राशि जो है, अदिश राशि जो है वह कौन कौन से, सदिश नहीं। ठीक है, तो अदिश राशि आपका हो जाएगा, ऊर्जा जो है कि अदिश राशि है, संवेग सदिश है, बल आघूर्ण सदिश है और त्वरण सदिश है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर अगर चार की बात करते हैं, सदिश राशि कौन कौन से हैं, तो चार की बात करते हैं सदिश राशि कौन कौन से हैं, तो जो दिया गया है इसी में सदिश राशि कौन कौन से इस तरह से है। ठीक है, तो इसमें जो है संवेग क्या है, सदिश राशि है, अभी इसकी चर्चा पीछे हो गई थी, और ऊर्जा जो है ये क्या है, अदिश राशि है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट नंबर पांच की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पांच की, तो कहता है क्वेश्चन नंबर पांच, अदिश एक प्रमात्रा है जिसमें परिणाम होता है लेकिन क्या नहीं होता है दोस्तों, तो उसमें क्या होता है कि दिशा निश्चित नहीं होता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर छह की। तो क्वेश्चन नंबर छह कहता है आपका पृष्ठ तनाव की जो बीमा होती है वो क्या होती है। जी हाँ दोस्तों, पृष्ठ तनाव की जो बीमा होती है वह क्या होती है, तो पृष्ठ तनाव की जो बीमा होती है M L zero T minus two होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवंथ की, कहता है बल का जो सीजीएस मात्रक है, जी हाँ दोस्तों, बल का जो सीजीएस मात्रक है वह क्या होता है, तो बल का जो मात्रक सीजीएस है वह क्या होता है, डाइन होता है, और एसआई जो मात्रक है, एसआई मात्रक आपका न्यूटन होता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट की। तो क्वेश्चन नंबर एट में आपको कहता है कि एक माइक्रोन किसके बराबर होता है। जी हाँ दोस्तों, एक माइक्रोन किसके बराबर होता है, तो एक माइक्रोन आपका zero point zero zero one मिमी के बराबर होता है। ठीक है, zero point zero zero one मिमी के बराबर होता है। क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करते हैं दोस्तों, एक किलोग्राम राशि का वजन कितना होता है? जी हाँ दोस्तों, एक किलोग्राम राशि का जो वजन है वह कितना होता है? तो एक किलोग्राम राशि का वजन आपका हो गया 9.8 न्यूटन। इसके साथ मेरा सी के साथ आंसर चला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 10 की। तो क्वेश्चन नंबर 10 आपका कहता है, क्वेश्चन नंबर 10, एक जूल बराबर होता है किसके बराबर होता है? यानी कि ठीक है, एक जूल जो है बराबर होता है कितना अर्ग के बराबर। ठीक है दोस्तों, तो आपका दस पर पावर सात अर्ग के बराबर होता है, यानी कि अर्ग जो है सीजीएस मात्रक में हो गया और जूल क्या हो गया एसआई मात्रक में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों क्वेश्चन नंबर ग्यारह की। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह में क्या कहता है कि एक अश्वशक्ति किसका एकक है? जी हाँ दोस्तों, एक अश्वशक्ति किसका एकक है? तो एक अश्वशक्ति जो है शक्ति का एक एकक यानी कि पावर का एक मात्रक है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, प्रकाश वर्ष किसका इकाई है? जी हाँ दोस्तों, प्रकाश वर्ष जो है किसका इकाई है? तो यह जो प्रकाश वर्ष है यह दूरी का इकाई होता है। ये तो लगभग क्वेश्चन सभी को पता ही होगा मित्रों। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर तेरह की, एक बार बराबर होता है कितने के? ठीक है, एक बार बराबर बराबर होता है तो यह होता है दस पर पावर पाँच पास्कल के बराबर होता है, यानी कि दस पर पावर पाँच पास्कल इक्वल टू वन बार। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर चौदह की। तो क्वेश्चन नंबर चौदह में कहता है एंगस्ट्रम को अभिव्यक्त अभिव्यक्तित करने की इकाई है, यानी कि एंगस्ट्रम का जो है किससे मापा जाता है, एंगस्ट्रम में किसको मापा जाता है? तो उसको मापा जाता है तरंगदैर्ध्य को एंगस्ट्रम में लिखा जाता है इस तरह से। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर पंद्रह की, जो कि बहुत ही आसान है और ये सरल भाषा में लिखा गया, जो आपको लगभग याद ही होगा। तो एक अश्वशक्ति किसके बराबर होता है? जी हाँ दोस्तों, एक अश्वशक्ति किसके बराबर यानी कि कितने वाट के बराबर होता है दोस्तों? तो ये जो होता है 746 वाट के बराबर होता है एक अश्वशक्ति, वन हॉर्स पावर। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 16 की। तो क्वेश्चन नंबर 16 क्या कहता है कि एसआई इकाई में लेंस की शक्ति की जो इकाई है वह क्या है? जी हाँ मित्रों, एसआई इकाई में लेंस की शक्ति की जो इकाई है वह क्या होता है? तो वह होता है डायप्टर होता है। ठीक है मित्रों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर सत्रह की। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह में क्या कहता है, निम्नलिखित में से कौन सी कोणीय वेग की सही इकाई है? जी हाँ दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी कोणीय वेग की सही इकाई है? तो कोणीय वेग की सही इकाई रेडियन पर सेकेंड होता है। ठीक है मित्रों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर अठारह की। तो क्वेश्चन नंबर अठारह में कहता है कोणीय वेग की बीमा क्या होती है? जी हाँ मित्रों, कोणीय वेग की जो बीमा होती है वह क्या होती है? तो कोणीय वेग की बीमा हो जाती है M L zero sorry M zero L zero and T minus one. ठीक है मित्रों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर उन्नीस की, जो त्वरण की जो इकाई है, जी हाँ दोस्तों, त्वरण की जो इकाई है त्वरण की इकाई कितनी होती है, यानी कि इसकी जो इकाई की माप है ये किस में मापा जाता है त्वरण? तो त्वरण आपका मापा जाता है न्यूटन पर सेकेंड स्क्वायर में मापा जाता है। ठीक है, metre per second square, sorry newton नहीं, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर में त्वरण को मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर 20 की बात अगर करते हैं तो एक पारसेक, जी हाँ दोस्तों, एक पारसेक में कुल कितने प्रकाश वर्ष होते हैं? दोस्तों एक पारसेक में कुल कितने प्रकाश वर्ष होते हैं? तो आपका हो गया 3.26 प्रकाश वर्ष होते हैं एक पारसेक में। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर बी था, आंसर भी था। चलिए अगली क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 21 की। तो क्वेश्चन नंबर 21 में कहता है कि परम दाब जो है वह क्या होता है? परम दाब है किसके बराबर होता है? तो ये जो होता है परम दाब आपका एक गेज प्लस वन बार होता है एक परम परम दाब। ठीक है, एक दा गेज दाब plus one bar equal to क्या होता है, परम दाब हो जाता है। ठीक है मित्रों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 22 की। तो क्वेश्चन नंबर 22 में कहता है कि वन फैमटो बराबर होता है किसके? जी हाँ दोस्तों, वन फैमटो जो होता है बराबर किसके होता है? तो यह होता है दस पर पावर माइनस पंद्रह मीटर। ठीक है मित्रों, दस पर पावर माइनस पंद्रह metre equal to one femto. Next question की बात करते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर तेईस की कि ताप का जो एसआई मात्रक है वह क्या होता है? जी हाँ मित्रों, ताप का जो एसआई मात्रक है वह क्या होता है? तो ताप का एसआई मात्रक केल्विन होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 24 की। तो क्वेश्चन नंबर 24 में कहता है ध्वनि की तीव्रता किस मात्रक में मापी जाती है? जी हाँ दोस्तों, ध्वनि की जो तीव्रता है किस मात्रक में मापी जाती है? तो ध्वनि की तीव्रता आपका डेसिबल में मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 25 की मित्रों। तो क्वेश्चन नंबर 25 में कहता है ज्योति तीव्रता का मात्रक है, यानी कि ज्योति तीव्रता का जो मात्रक है वह क्या होता है? तो ज्योति तीव्रता का मात्रक आपका लक्स होता है। ठीक है मित्रों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 26 की। तो क्वेश्चन नंबर 26 कहता है आपका ध्वनि की पिच, ध्वनि की पिच अर्थात छिन्नता निर्धारण होता है किस पे होता है? गति पे, आवृत्ति पे, आयाम पे या प्रबलता पे? तो ये जो होता है निर्धारित होती है, ध्वनि की पिच जो निर्धारित होती है वह होती है आपके आवृत्ति पर, यानी कि फ्रीक्वेंसी पर डिपेंडेंट होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 27 की। तो क्वेश्चन नंबर 27 कहता है निम्नलिखित में किसकी भेदन क्षमता अधिक है? जी हाँ दोस्तों, निम्नलिखित में किसकी भेदन क्षमता अधिक है? तो ये जो है गामा किरणें की भेदन क्षमता बहुत अधिक होती है, बहुत ही ज्यादा मात्रा में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर 28 की। तो कहता है इलेक्ट्रॉन वोल्ट मात्रक है किसका? जी हाँ दोस्तों, इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो मात्रक है ये किसका होता है? तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट मात्रक होता है ऊर्जा का। ठीक है मित्रों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर 29 की। क्वेश्चन नंबर 29 की अगर बात करते हैं तो विद्युत धारा की जो इकाई है क्या है? यानी कि विद्युत धारा की इकाई है मित्रों क्या है वह? तो विद्युत धारा की इकाई होती है एम्पियर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर तीस की देखते हैं इसमें। तो क्वेश्चन नंबर तीस कहता है हेनरी जो है इकाई है किसका? जी हाँ मित्रों, हेनरी इकाई है किसका है? तो हेनरी इकाई प्रेरकत्व का है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इकतीस की अगर बात करते हैं, विद्युत आवेश का जो मात्रक होता है मित्रों, विद्युत आवेश का जो मात्रक होता है, ठीक है, वह होता है आपका कूलाम्ब होता है, ठीक है मित्रों। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बत्तीस की अगर बात करते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर बत्तीस कहता है रसायन उद्योग में कौन मूल रसायन माना जाता है? जी दोस्तों, रसायन उद्योग में कौन मूल रसायन के रूप में जाना जाता है? तो वह आपका हो गया, ठीक है, ये आपका हो गया मूल रसायन के रूप में H two S O four, जिसे आप सल्फ्यूरिक अम्ल भी कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर तैंतीस की कहते हैं विटामिन के का जो है रासायनिक नाम क्या होता है? बहुत ही अच्छी क्वेश्चन, इससे पहले इसकी चर्चा हो चुकी है, तो आप इसे पीछे वाले वीडियो में भी देख सकते हैं, ठीक है। तो विटामिन के का जो है रासायनिक नाम वह क्या होता है? तो मित्रों विटामिन के का जो बता दूं मैं आपको, रासायनिक नाम होता है फिलोक्विनोन, ठीक है, फिलोक्विनोन होता है विटामिन के का रासायनिक नाम, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर चौंतीस की कि कास्टिक सोडा का जो रासायनिक सूत्र होता है, जी दोस्तों कास्टिक सोडा का जो रासायनिक सूत्र होता है <coughs> वह क्या होता है? तो कास्टिक सोडा का रासायनिक सूत्र आपका हो जाता है मित्रों NaOH, caustic soda का रासायनिक सूत्र होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दोस्तों क्वेश्चन नंबर पैंतीस की अगर बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर पैंतीस कहता है, क्वेश्चन नंबर जल का जो रासायनिक सूत्र है, जी हाँ मित्रों जल का जो रासायनिक सूत्र है उसे क्या कहते हैं? तो एच टू ओ, ये सभी को पता होंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं मित्रों क्वेश्चन नंबर छत्तीस की कि निम्न यंत्र से विद्युत धारा का मापन करते हैं। जी हाँ मित्रों, निम्न यंत्र से विद्युत धारा का मापन करते हैं, अर्थात जो आपको एग्जाम्पल्स ऑप्शंस में दिया गया इसके अनुसार यूज करेंगे, वोल्ट मीटर, ठीक है, एनीमोमीटर, एमीटर एंड कैम्यूटेटर, ठीक है। तो इसमें जो है विद्युत धारा का मापन कौन करता है? तो एमीटर जो है विद्युत धारा का मापन करता है, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतीस की मित्रों, तो क्वेश्चन नंबर सैंतीस कहता है डायनेमो परिवर्तित करता है। जी हाँ मित्रों, डायनेमो जो है परिवर्तित करता है किस वोल्टेज को किस वोल्टेज में, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे डायनेमो जो परिवर्तित करता है ऊर्जा को कन्वर्ट करता है, किस में करता है? तो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट किया जाता है। डायनेमो जनरेटर जिसको आप बोल सकते हैं, पहले उसमें यांत्रिक ऊर्जा लगाया जाता है, फिर उससे क्या होता है, विद्युत ऊर्जा कन्वर्ट होकर आती है, ठीक है मित्रों। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं मित्रों क्वेश्चन नंबर अड़तीस की। तो क्वेश्चन नंबर अड़तीस क्या कहता है कि ट्रांसफार्मर प्रयोग में आते हैं। जी हाँ मित्रों, ट्रांसफार्मर जो है प्रयोग में आते हैं। तो ट्रांसफार्मर का क्या काम है? ट्रांसफार्मर केवल एसी परिपथ में ही काम में लाया जा सकता है, अल्टरनेटिव करंट में ही, ठीक है मित्रों, डायरेक्ट करंट में नहीं लगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं मित्रों क्वेश्चन नंबर उनचालीस की। तो कहता है सूर्य की जो किरण की तीव्रता मापने वाले उपकरण को क्या कहते हैं? जी हाँ मित्रों, सूर्य की किरण की तीव्रता मापने वाले उपकरण को क्या कहते हैं? तो उन्हें कहते हैं हम लोग एक्टियोमीटर, एक्टियोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं मित्रों, क्वेश्चन नंबर 40 की। तो क्वेश्चन नंबर 40 कहता है निम्न में से कौन मैग्नीफाइंग ग्लास की भांति प्रयुक्त होता है? जी हाँ मित्रों, निम्न में से कौन मैग्नीफाइंग ग्लास की भांति प्रयुक्त किया जाता है? तो वह है आपका अभिसारी लेंस को मैग्नीफाइंग ग्लास के भांति प्रयोग किया जाता है। ठीक है दोस्तों, लास्ट क्वेश्चन से आप, आपका बहुत ही अच्छी क्वेश्चन आई है। प्रकाश का जो वेग को सर्वप्रथम किसने मापा था? प्रकाश का जो वेग था उसको सर्वप्रथम किसने मापा था? ठीक है मित्रों, तो ये आपका हो जाएगा रोमर ने सर्वप्रथम प्रकाश के वेग को मापा था। तो इतना ही था दोस्तों आज के लिए। अगर आप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो लाइक जरूर कीजिएगा और साथ ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों को भी शेयर जरूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत धन्यवाद। अपने आसपास स्वच्छता बनाए रखें। बहुत बहुत धन्यवाद।